हलो एवरिवन आएम धिलीब कुमार लेक्षर इन बॉटनी एट गॉर्मेट बॉइस डिगरी कालेज श्यदादपूर तो आज हम डिस्कुस करेंगे दुबारा चैप्टर नंबर सेविन जो के हमने पढ़ा था प्लान लाइक प्रोटॉक्टिस्टा और फजाई लाइक प्रो प्रोटॉक्टिस्टा तो आज क्लास फस्टियर के चैप्टर नंबर सेविन के एनिमल लाइक प्रोटॉक्टिस्टा के बारे में हम बात करेंगे एनिमल लाइक प्रोटॉक्टिस्टा में जो ग्रूप आता है उसको कहते हैं प्रोटो जोआ प्रो हम कहते हैं फस्ट और जो means animal ये पहले जो जानदार थे जो कि यूनिसलिलर जानदार थे जो कि animal की तरह ही थे क्योंकि ये मूव कर रहे थे और ये हेट्रो ट्राफ थे और इन में सेल वाल जो है absent थी मगर ये थे animal की तरह मगर animal जैसे नहीं थे इसलिए इसको जो है protozoa को protoctista में रखा गया है अगर इसके हम character की one by one बात करेंगे तो earliest formed unicellular protoctista ये हैं अगर हम stock of evolution की बात करेंगे तो आपको stock of the evolution यहां से मिलेगा और protozoa के class phlegelator को जिसको करते हैं stock of evolution है protozoa जो है वो first या earliest unicellular जानदार है ये mostly unicellular होते हैं मगर ये कौन colony इन में से कुछ colony बना के भी रहते हैं अगर कालोनी की हम बात करेंगे तो यहां पे एक point मैंने लिखी हुई है इस कालोनी वाली point को यहां से जोड़ते हैं कि जो colonial protozoa है वो multi cellular जो जानदार जो animal है उन से अलग कैसे है तो they are differing from the multi cellular animal they have non-specialized cell जिसे हमारी body में हर एक cell specialized होता है इनकी body में non-specialized cell है जिसके ये कालोनी की सूरत में तो रहते हैं मगर हर एक cell की अपनी एक हैसियत है आगे second point पे हम आते हैं अगर इनकी feeding की बात करेंगे तो ये feed जो है इंगेशन का process होता है ये खाने को निगलते हैं ये अपना खाना खुद नहीं बना सकते मगर यूगलिना ऐसी है ऐसे भी जानदार इसमें हैं जैसे यूगलिना आ जाती है उसमें दोनु क्वालिटी हैं वो अपना खाना बना भी सकता है यूगलिना और वो इंगेशन का process पी कर सकता है जिसका जिकर हमने last lecture में किया था अगर ये खाना नहीं बना सकते तो ये क्या हैं ये हैेटरोट्राफ्स हैं हैwyddोत्राफ्स हम न जानदारों को कहते हैं आशेंगे dot farm their own food material ने Isn't출 हैं किलोरोफिल मौझूद नहीं होता इसलिए ये sunlight को trip नहीं कर सकते और sunlight को convert chemical energy में नहीं कर सकते इनमें photosynthesis का process नहीं होता जिन जानदारूं में photosynthesis का process होता है जिनमें chlorophyll मौझूद होता है उनको artro troughs जानदार कहते हैं आगे आते हैं कि इनमें इनका जो sale है उनके अंदर जो है nucleus की ताइदाद कितनी होती है तो इसमें ऐसे जानदार हैं जिनमें एक nucleus पाया जाता है आपको पता है कि जो animal sale है उनके center में nucleus होता है और जो plant के sale हैं उनमें side में nucleus होता है क्योंकि वेक्यूल्स बड़े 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 होते हैं plant के sale में यहां तो इन में एक नुकलियस होता है यहां तो इनके सेल में एक से ज्यादा नुकलियस होते हैं जब एक से ज्यादा नुकलियस दो से ज्यादा नुकलियस किसी सेल में होंगे तो इसको सेनोसाइटिक सेल कहते हैं तो इसमें दोनु केटिगरी आ जाती हैं यह अब बात आ जाती है कि यह अपनी जनरेशन को कैसे बढ़ाते हैं यह इन में रिप्रोडेक्शन का प्रोसेस कैसे होता है अगर रिप्रोडेक्शन के प्रोसेस की हम बात करेंगे तो रिप्रोडेक्शन मींस री मींस अगें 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 प्रोड्यूस न् simply sell divide हो जाता है जैसे हम अगर बात करें MABAR की तो MABAR direct divide होगा और इससे 2 MABAR बन जाएंगे तो इसमें एक तो simple division होती है simply divide हो जाते हैं यहां तो हिन में sexual mating होती है इन में genetic material transfer होता है और काफी ऐसे जानदार हैं जिसमें conjugation का process भी देखा note किया गया है आगे अगर हमें इसकी habitat की बात करेंगे कि यह कहां पे मिलते हैं इस दुनिया में यह कहां पे मौजूद हैं इनका environment क्या है यह कहां पे रहते हैं तो habitat की अगर बात करेंगे तो यह aquatic हैं aqua कहते हैं हम पानी को यह पानी में पाए जाते हैं आपको पता है कि पानी एक मेरीन वाटर होता है और एक जो मीठा पानी जिसको फ्रेश वाटर कहते हैं तो ये फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं फ्रेश वाटर आपको पता है फ्रेश वाटर कैसे बनता है बरसात के पानी को हम फ्रेश वाटर कहते हैं जहां यो मीठा पानी है जिसमे नमक सोडियम क्लोराइट की तादाद कम है उसको हम मिठा पानी कहते हैं और दूसरा मेरीन वाटर यानि कि समंदर का पानी कड़वा पानी नमकीन पानी वहां भी ये जानदार प्रोटोजवा पाये जाते हैं और प्रोटोजवा कहां पाये जाते हैं ब्रेकिश वाटर ब्रेक ब्रेकिश वाटर पाया जाता है उसको यूस्ट्राइन कहते हैं या यूस्ट्राइन आप कहलें तो वो जगह होगी यूस्ट्राइन तो यह इस ट्राइन में भी मिलते हैं यानि कि ब्रेकिश वाटर फ्रेश वाटर में भी मिलते हैं और यह मेरीन वाटर में भी पाया जाते ह और इनकी एक और भी हैबिटाट है जो इन में पेरासाइटिक केटिगरी आती है पेरासाइटिक हम उन प्रोटो जवा को कहेंगे देगेट देर फुड फ्राम लिविंग टिशू जो कि अपना खाना लिविंग टिशू से लेते हैं वो लिविंग टिशू चाहे प्लांट के ह क्यों रहते हैं क्योंकि इनको खाना वही से लिविंग टिशू में से ये खाना लेते हैं तो इनकी हबिटाइट थोड़ी सी अलग है ये इनसाइड दा बॉड़ी आफ दा एनिमल एंड प्लांट पाए जाते हैं अगर नंबर आफ इस्पेशीज की बात करेंगे के इनकी पॉराणी रपोड है जाइद प्रोटोजवा के जानदार इस दुनिया में मौजूद हैं इन तीस हजार जानदारों को पांच क्लासेज में डिवाइड किया गया है ऑन दा बेसस आफ देर लोको मोटरी आरगन लोको मोशन कैसे करते हैं उनमें लोको मोटरी आरगन कौन सा मौजूद है उसके बन्याद पे उसके बैस पे इनको पांच क्लासेज में डिवाइड किया गया है जो पहली क्लास है जो फर्स अचा इनकी इवलुशन भी ऐसे हुई है कि जो पहली क्लास है उसको फिलेजी लेटा कहते हैं जिसको मस्टीगोफोरा कहते हैं फिलेजी लेट से evolution हुई है class सार कोडिना की जिसको हम राइजो पोडा भी कहते हैं इसको हम पढ़ेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में और class तीसरी जो है सिलियटा है सिलियटा को सिलियो फोरा भी कहते हैं ये इसकी evolution इसके बाद हुई है और जो fourth evolution हुई है वो है सक्टोरिया. सक्टोरिया कلاस को भी हम पढ़ेंगे हमारे नेक्स लेक्चर में और इस पोरोज़ा जो, जिसमें के mostly parasite आते हैं finally, इनकी evolution भी इन में से हुई है, ये जो पांच किलास हैं, ये हमारे आने वाले लेक्चर में हम इन्शालला इन डिटेल में इन पे बात करेंगे, इनके character इन में कौन-कौन से जानदार आते हैं, तो next lecture में इन्शालला इन्शालला हम इस पे discuss करेंगे, आज हमने discuss कि इनिमल लाइक प्रोटोक्टिस्टा के बारे में जिसमें के protozoa आता है, प्रो मिन्स फर्स्ट, ज्वा मिन्स एनिमल, ये जानदार इन में एक न्यूकिलिस होता है, यहां तो यह मल्टी न्यूक्लेटेड होते हैं, ये हेट्रोट्राफ हैं, ये खाना इंगेशन करके लेते हैं, इनकी हेबिटार की अगर बात करें तो ये फ्रेश वाटर में मिलते हैं, मेरीन वाटर में मिलते हैं, और इस्ट ट्रेंड जो जगह है जहां पे ब्रेकिश वाटर मीठा और नमकीन पानी जो साथ होता है, वहां पे भी ये पाए जाते हैं, अगर इनकी बात करेंगे त WhatsApp गुरूप पे आप सवाल पूछ सकते हैं यहां तो डारेक्ट मेरे YouTube चैनल The Biology by दिलीब कुमार काटारिया पे वहां पे भी आप मेसेज करके सवाल पूछ सकते हैं आज के लिए इतना ही Thank you so much